फ्रेंड्स, मैं हूँ सुनीता, आप सबका स्वागत है मेरी किचन cooking with suneeta में। कढ़ी एक ऐसी डिश है जो नॉर्थ एंड साउथ इंडिया में बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनाते हैं, बट आज हम यहाँ पे आपको अपने बिल्कुल घर की स्टाइल में बनाना बताएंगे। तो स्टार्ट करते हैं कढ़ी बनाना। कढ़ी बनाने से पहले मैं यहाँ पकौड़ी बनाऊँगी। उसके लिए मैंने प्याज लिया है, यहाँ एक प्याज को मैंने लंबा लंबा काट लिया है, हींग ली है, एक चम्मच जीरा लिया है, एक मिर्च लिया है और नमक थोड़ा सा डाला है यहाँ। उससे पहले मैंने यहाँ पर कटोरी लिया है, एक कटोरी में मैंने बेसन का यूज किया है। बेसन मैंने अपने बाउल में डाल लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्याज को ऐड किया है। प्याज ऐड करने के बाद जीरा ऐड किया है। जीरे के बाद मैंने यहाँ नमक का ऐड कर दिया है। नमक आप ध्यान से डालें से डालें क्योंकि हमें नमक कढ़ी में भी डालना है। उसके बाद हरी मिर्च का यूज किया है और आधी चम्मच मैंने हींग का यूज कर लिया है। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी का यूज किया है। पानी हमें हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। फिर मैंने इसको स्टर किया है। यहाँ पे लम्स ना बने इसलिए यहाँ पे जल्दी जल्दी स्टर करना है और थोड़ा सा पानी मैंने और ऐड किया है। बस इतना ही पानी डालना है, इतने से हमारे पकौड़ी का बैटर बिल्कुल तैयार हो जाएगा। अगर आप यहाँ प्याज खाना ना पसंद करते हो तो प्याज को स्किप कर सकते हैं। इसको मैंने ये बैटर मेरा बिल्कुल तैयार है, साइड से रख लिया है। गैस मैंने ऑन कर ली है। गैस पे मैंने आयरन की कढ़ाई चढ़ाई है, आप नॉन स्टिक की कढ़ाई भी ले सकते हैं। या मैंने सरसों का तेल यूज किया। फ्रेंड्स, जब तक ऑयल गर्म होता है तब तक हम लोग कढ़ी बनाने की प्रोसेस में चलते हैं। या मैंने एक बड़ा सा बाउल लिया है, इसमें मैंने दो गिलास छाछ का यूज किया है। आप चाहें तो यहाँ दही का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ मेरे मेज़रमेंट का बहुत ही ध्यान रखें। दो गिलास छाछ में हमें आधी कटोरी बेसन का यूज करना है। आप जिससे भी यूज डाल रहे हैं वो बड़े ध्यान से आप डालें। अच्छे से यहाँ मैंने घुमा लिया है जिससे हमारे लम्स ना पड़े। अगर आपके पास स्टर ना हो घुमाने के लिए तो आप मत्थी से भी अच्छे से स्टर कर लें, जिससे हमारा बेसन इसमें फूल जाए। उसके बाद मैं इसमें कुछ हर्ब्स डालूंगी, जैसे हल्दी मसाला है और धनिया मसाला है और थोड़ा सा हाफ स्पून से भी कम मैंने गरम मसाला लाया है, थोड़ा सा तीखापन आने की वजह से इसमें तीखापन आ जाए। और उसके बाद मैंने इसको अच्छे से घुमाया है। घुमाने के बाद सारे मसाले इसमें मिला दिए हैं, इसको साइड रख दिया है। इधर हमारा तेल गरम हो गया है, इसमें मैंने अपने हाथों से पकौड़ी डाल दी हैं। आप चाहें तो इसमें चम्मच का भी यूज कर सकते हैं, चम्मच से पकौड़ी डाल सकते हैं। हमारी पकौड़ी यहाँ पे सिक के तैयार हो गई हैं। यहाँ पे फ्लेम हमारा मीडियम पे रहेगा, हाई, जिससे हमारी पकौड़ी जले ना और अंदर तक हमारी जो बेसन है वो अच्छी तरीके से पक जाए। गाइस, यहाँ पे बहुत अच्छे से ध्यान रखें कि आँच को हमें बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करना है क्योंकि पकौड़ी हमारी सख्त हो जाएंगी। फिर हमारी पकौड़ी बन के तैयार हो गई है। मैंने इनको प्लेट में निकाल लिया है। इसी तरीके से मैंने दूसरा बैच भी डाला है, मैंने दिखाया नहीं है, जल्दी जल्दी डाल के इसको निकाल के मैंने सेक के साइड में प्लेट में रख ली है। हमारी पकौड़ी सेक के तैयार हो गई हैं। अब हम चलते हैं कढ़ी बनाने में। कढ़ी बनाने के लिए मैंने गैस ऑन किया है। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम पे रखा है। उसके बाद मैंने तेल डाल दिया है। इसमें कढ़ी बनाने में मैं जीरा, हींग और थोड़ा सा प्याज और दो लाल मिर्च का यूज करूँगी। लाल मिर्च से हमारी जो कढ़ी है थोड़ी सी तीखी बनेगी और खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। यहाँ पानी मैंने इसलिए यूज किया है, अगर हमारा बेसन फूल जाएगा तो हमें यहाँ पे पानी का यूज करना है। तेल हमारा गर्म हो गया है, इसमें मैंने लाल मिर्च खड़ी डाल दी है। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद हमने इनको सेक लिया है हल्की आंच पे और यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के जीरा डाला है और आधी चम्मच मैंने हींग का यूज किया है। हींग को अच्छे से और जीरे को अच्छे से चटका लेंगे। हमारा जीरा चटकने लगा है। फिर मैंने यहाँ पे थोड़ा सा प्याज यूज किया है। प्याज को आप यहाँ पे भी स्किप कर सकते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे अपने बेसन के बैटर को डाल दिया है। बेसन का बैटर डालने से पहले आपको एक बात बता दें कि यहाँ पे हमें गैस का जो फ्लेम है वो लो पे रखना। बेसन का बैटर थोड़ा सा डालने पे गाढ़ा हो गया है। यहाँ मैंने आधा गिलास पानी का यूज किया है। यूज करने के बाद हमें इसको अच्छे से चलाना है। हमें यहाँ पे अपनी करछी को रोकना नहीं है क्योंकि कढ़ी को जितना कड़ाएंगे माना जाता है कढ़ी उतनी ही अच्छी बनती है। कढ़ी को लगभग 10 से 15 मिनट बनने में लग जाते हैं। यह हमारी एक खौल आ चुकी है, तब तक हमने अपनी करछी को बराबर चलाया है और आप भी इस तरीके से चलाएं और आपकी कढ़ी धीरे-धीरे कलर चेंज करने लगेगी। कढ़ी में बहुत ही अच्छी खुशबू निकल के आ रही है। गाइस, आप इस तरीके से मेरे स्टाइल से अगर कढ़ी बनाएंगे तो आप बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इस तरीके से हमारी कढ़ी अच्छे से खौल चुकी है। मैंने यहाँ पे करीब पाँच मिनट खौलने दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ नमक का यूज किया है। फ्लेम को लो कर दिया था मैंने। नमक का यूज करने के बाद इसमें मैंने लास्ट में पकौड़ी ऐड की हैं। ऑफ कर देंगे। कढ़ी हमारी बनके तैयार है। इधर मैं छौंक लगाऊंगी। छौंक लगाने के लिए मैंने सरसों का तेल लिया है, एक चम्मच जीरा डाला है, इसमें लाल मिर्च को ऐड किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे हींग और थोड़ी सी राई का यूज करूँगी। कढ़ी को मैंने बाउल में निकाल लिया था। हमारी अच्छे से जीरा और हींग अच्छे से चटक गए हैं। राई भी हमारी चटकना शुरू हो गई है। और यहाँ पे एकदम ढाबा स्टाइल मैंने यहाँ पे छौंका लगाया है। इस छौंके से कढ़ी का जो जायका है वो और ही अच्छा आता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। कढ़ी बनके बिल्कुल तैयार है। उससे पहले आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।